हेलो एवरिवन वेलकम बैक टू माई चैनल आज का मेकप लोग होने वाला है नवरातरी मेकप लोग और मैंने अपने बालों को फ्रंट से करल कर लिया है और पीछे के बालों में मैं जूड़ा बनाऊंगी हलका सा बैक कोमिंग मैंने किया है ताकि मैं मांगतिके को सेट कर सु पूड़ा आज मैं एक हेर एसेसरी बे एड करूंगी जिससे मेरे बन को मैसी लुक मिलेगा तो इस तरह से रबर बैंड से मैंने टाइट पोनी बना ली उसके बाद इस पोनी टेल को घुमा के मैं एक नॉर्मल बन बना लूंगी और इसको रबर बैंड से सिक्योर कर पिन से और जो बचेवे बाल है उसको मैं जूड़े में टक कर लूंगी मैं कोई भी कोम यूज ने करूंगी सब कुछ फिंगर से ही करूंगी ताकि एक मैसी लुक बन सके बहुत नीठ हमें नहीं करना है और बचेवे बालों को जूड़े में टक करके फिर दोनों साइड के बाल उठा के मैं टक कर लोंगी और इयर्स की तरफ से थोड़े से बाल निकाल लेंगे ताकि हम उसको कर्ल करके अच्छे से करली लुक दे दे मैंने साब कुछ कर्ल किया था लेकिन वह उपन हो गया क्योंकि मुझे अपनी बेटी को स्कूल लेने जाना था तो अब बाल खो आज मैं सबसे पहले आई मेकप करूंगी उसके बाद मैं बेस मेकप करूंगी जनरली मैं बेस मेकप पहले करती हूं राई मेकप बाद में लेकिन आज मुझे कलरफुल आईशेडो करना है तो जो भी फॉल आउट होगा वो मैं क्लीन कर पाऊंगी तो मैंने सबसे पहले आइस का स्पेस सब को पूरा कवर कर दूंगी लाइट कलर इसलिए ताकि मेरे जब कलरफुल आइशेड़ो लगाऊंगी तो वह अच्छा से पॉप अप हो सके इस सब यह कंसीलर पूरा लगाने के बाद मैं इसको व्यूटी ब्लेंडर से ब्लेंड कर लूंगी और पाउडर स क्रीज मेरे आँखों में दिखती नहीं बिल्कुल और मुझे बहुत मुश्किल होती आई मेकप करने में फिर भी मैं कोशिश करती हूं डिफरेंट डिफरेंट आई मेकप करने की अब मैं एक थोड़ा सा डाक शेड लोंगी और उसी के हलका सा नीचे एक क्रीज बनाऊंग और अपने आईज में लगाते जाएंगे और लास्ट में ब्लेंड करेंगे तो सबसे पहले मैंने आउटर कॉर्न में लगाया है ग्रीन कलर उसके बाद मैंने ब्लू कलर उठा के इस तरह से प्लेस कर दिया ग्रीन के बगल में देन पिंक कलर और उसके बाद येलो कलर येलो उठाके सारा जितना भी फॉल आउट हुआ था सब कुछ क्लीन कर लिया दोनों आइस का कंप्लेट हो चुका है आईशेडो अब मैं लगाओंगी काजल को एजल लाइनर ये शिमर वाला काजल है शुगर का और इसको मैं लाइनर वाली जगह पर लगाओंगी नवरातरी लोख लगाओंगी और इस तरह से फॉल आइशेस को मिक्स क्रीस के लिए मैंने मस्कारा लगा लिया अपंग बेस की तरफ बढते हैं के लिए मैंने यह वाइट कलर का प्राइमर लगाया है आज सब कुछ मैं बेस में सबसे पहले वाइट वाइट यूज़ कर रही हूँ इससे बहुत अच्छा एक ग्लोई डूई एफेक्ट आता है मेरे फेस पे यह पहले वाइट वाइट दिखेगा लेकिन बाद में ब्लेंड होने के बाद यह बिल्कुल आपकी स्किन का हो जाता ह देन मैं एक और प्राइमर लगाऊंगी जो की है पोर मेनिमाइजर का प्राइमर और इससे मेरी जितने भी पोर्ड हैं वह बलर आउट हो जाएंगे देन मैं अब लगाऊंगी कंसीलर जो मेरी स्किन टोन से थोड़ा सा डार्क है मेरी स्किन पे आजकल बहुत रेड नेस हो रखी है और रेड डेस इसलिए है क्योंकि मुझे कोई भी संस्क्रीम सूट नहीं कर रही है मैंने बहुत सारी संस्क्रीम ट्राइक की लेकिन सारी संस्क्रीम मेरे फेस पे रियक्शन कर जा रही है और अगर आपको मेरी स्किन के हिसाब से कोई संस्क्रीम समझ में आती है तो अब मैं लगा रही हूँ एक लाइटर शेड का कंसीलर अपने हाई पॉइंट पे जहां-जहां मुझे लाइट एफेक्ट देना है वहां-वहां में लाइट करा का कंसीलर लगा के और वेट ब्यूटी ब्लेंडर से इसको ब्लेंड कर रही हूँ आज मैं कॉंटोरिंग भी करूंगी मुझे कॉंटोरिंग बहुत पसंद है यह फुल हैवी मेकप है आप चाहे तो ऐसे किसी की शादी में आप चाहे तो अपकमिंग करवा चौत में भी इस लुक को कर सकते हैं जब कंप्लीट मेकप लुक होता है न तो बिल्कुल फेस चेंज करने के बाद आपका फेस फेस को एक शेप मिल जाती है बहुत अच्छा से नहीं तो अगर हम इतना हैवी मेकप करने के बाद कॉंटोरिंग ना करें तो बहुत फ्लैट फ्लैट चेहरा लगता है वह बिल्कुल अच्छा नहीं लगता तो जहां-जहां कॉंटोरिंग देन हम ब्लश लगाएंगे हाइलाइटर लगाएंगे और अपने लुक को कम्प्लीट करेंगे एक लिप्स्टिक के साथ तो सारा जब कम्प्लीट हो जाएगा तो यह बहुत अच्छा है मेकप लुक निकल क्या है आपको कैसा लगा प्लीज कॉमेंट करके जरूर बताइए अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो इसे लाइक करिएगा शेयर करिएगा और अगर आप नए है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा तो आपको यह मेकप लुक अच्छा लगा हो मैंने सारी जोलरी पहन ली पूरा ड्रेस अप रेडी कर दिया ठीक है तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तिल देन बाई लव यू आल